Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है। और आज हम लोग CAT 2021 स्लॉट 1 का थर्ड सेट करेंगे और इस सेट में 6 क्वेश्चंस हैं, ठीक है, 9 टू 14। शुरू के दो सेट हम लोगों ने ऑलरेडी उसके सॉल्यूशन डाल दिए। और हाँ, पूरे सॉल्यूशंस देखने के लिए, टफ से टफ क्वेश्चन के इजी सॉल्यूशंस देखने के लिए आप हमारे, अ, यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। CAT 2022 और 3 के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए कुछ खास इन्फॉर्मेशन ध्यान से सुनिएगा। आपको कोई भी कोर्स ज्वाइन करने से पहले किसी भी इंस्टीट्यूट का, पहले हमारे चैनल पे मोर देन 600 वीडियोस हैं, इनको एक बार आप देख लेना, या हमारे चैनल की सिंपल प्लेलिस्ट पे चले जाना CAT की, उसमें सॉल्यूशन सुनना, उसके बाद डिसाइड आप कर सकते हो कि आपको किसे ज्वाइन करना है, ठीक है। हमारे चैनल पे आपको सबसे इजी सॉल्यूशंस मिलेंगे, है ना, हर टाइप के क्वेश्चंस के लिए, ठीक। प्लेलिस्ट पे जाइए तो आपको CAT, XAT, I F T, CMAT, S R C C के सॉल्यूशंस वहाँ पे मिल जाएंगे। वो कोर्स अगर परचेस करना हो तो हमारी वेबसाइट है W W W dot CAT I P mat dot com slash CAT twenty twenty two. और CAT 2023 के जो एस्पिरेंट्स हैं वो CAT 2022 की जगह 2023 टाइप कर देना, तो यहाँ पे जाके आप कोर्स परचेस कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो भीड़ के पीछे भागना हो तो अलग बात है। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना, ठीक। और हाँ, आज के क्वेश्चन की अगर अब मैं बात करूँ, देखना 6 क्वेश्चन हैं, बहुत ईजी सॉल्यूशन बता दूंगा, है ना, बहुत ज़्यादा ईजी सॉल्यूशन बताऊंगा, बस कंडीशन है कि ध्यान से सुनना, ठीक। तो एक चीज़ और समझ लो वीडियो चालू करने से पहले कि कई लोगों को लगता है, अच्छा तब तक स्क्रीनशॉट लेना हो तो क्वेश्चन का ले लेना, पहले खुद से सॉल्व करना, पहले खुद से सॉल्व करोगे उसके बाद मेरा सॉल्यूशन देखोगे, तभी समझ में आएगा कि टफ से टफ क्वेश्चन को ईजी कैसे किया जाता है। और हाँ, एक चीज़ और, कई लोगों को लगता है CAT में कि एल आर डी आई में तो स्कोर कर ही लेंगे, बल्कि सिर्फ CAT एक इकलौता ऐसा एग्जाम है जिसका एल आर डी आई का सेक्शन बहुत टफ होता है, ठीक है। तो इसको हल्के में मत लेना, क्योंकि CAT के एल आर डी आई में 0 नंबर पे 50 टू 60 परसेंटाइल आ जाते हैं। सोचो 0 नंबर पे 50-60 परसेंटाइल, मतलब अगर 2 लाख लोग CAT दे रहे हैं, है ना, तो अगर आपने एक भी क्वेश्चन नहीं किया तो भी आप पचास, 2 लाख दे रहे हैं तो 1 लाख लोगों से ऊपर हो गए। अब सोच लो कितना टफ होगा, है ना, इसलिए इसको हल्के में मत लेना। और हमारा जो वीडियो कोर्स है एल आर डी आई का खास तौर से, वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, और किसी बुक से आप एल आर डी आई की प्रिपरेशन तो नहीं कर सकते CAT के, तो ये चीज़ ध्यान रखना। चलो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, ध्यान से सुनना। A B C D E F G are 7 people in a town, any pair of them either be stranger, acquaintances और फ्रेंड, ठीक है, या तो फ्रेंड्स हैं, एक्वेंटेंसेस हैं या स्ट्रेंजर हैं। All relationships are mutual. For example if A, पूरा नाम नहीं पढ़ेंगे अपन, ए बी सी डी पे ध्यान देंगे। If A is friend of B then B is also friend of A. Similarly A is stranger to B then B is also stranger to A, ठीक है, म्यूचुअल बता दिया इन्होंने।
Partial information about the number of friends, acquaintance and stranger of each of these people among them is given in the table below. ठीक है, देखो कितने लोग हैं, सात हैं, मतलब सबके छः छः कंडीशन देनी चाहिए, है ना। हर एक ए के लिए जैसे सिक्स लोग होंगे, अब उन सिक्स में से कुछ का फ्रेंड होगा, कुछ का एक्वेंटेंसेस होगा, कुछ का स्ट्रेंजर होगा। ठीक, अब ध्यान से सुनना जो मैं बोलूँगा। ठीक, अच्छा आगे का चार्ट पढ़ने से पहले कुछ चीज़ें जो कंफर्म है वो हम देख लेते हैं। कंफर्म को तो ब्लैक पेन से ही लिख लेते हैं। देखो ए के फोर प्लस वन फाइव हो गए, है ना, फोर स्ट्रेंजर्स एक्वेंटेंसेस एक फाइव, होना चाहिए था सिक्स, तो यहाँ पे वन ही आएगा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। बी का भी मैं कुछ नहीं बता सकता, सी का नहीं बता सकता, डी ई एफ किसी का नहीं बता सकता। जी का बता सकता हूँ क्योंकि उसका थ्री प्लस टू फाइव हो रहा है, मतलब एक फ्रेंड तो उसका भी होगा सिक्स। जो एकदम ही अपन बता सकते हैं वो धीरे धीरे बता देते हैं। ठीक, इतना तो समझ में आ गया होगा। अब देखना, A B C are mutual strangers, है ना, यानी ए बी और सी को नहीं जानता, बी ए और सी को नहीं जानता, सी ए और बी को नहीं जानता। ठीक, तो ए के लिए कौन है, बी सी। ठीक है, बी के लिए कौन है, ए सी, और सी के लिए कौन है, ए बी। देखो अभी दो दो तो सबके हो गए, लेकिन सिर्फ दो ही नहीं होंगे, हो सकता है आगे और भी हों। ठीक, जो कंफर्म नंबर आते आएगा तभी लिखना। ये पॉइंट हो गया। ठीक, A D F are E's friend, E के फ्रेंड कौन कौन है, ए डी और एफ। ठीक है, ई के फ्रेंड है ए डी एफ। अच्छा ध्यान से देखना, अगर ई के फ्रेंड ए डी एफ है तो ए का फ्रेंड, अच्छा ए का फ्रेंड तो एक ही था ई, ये कंफर्म हो गया। ए डी, डी का फ्रेंड भी कौन है, ई, और एफ भी ई का फ्रेंड है। ये चीज समझ में आ गई, ये सेकंड पॉइंट हो गया। साथ में लिखते जाना तभी आसानी रहेगी। सी और जी फ्रेंड है, मतलब सी का फ्रेंड कौन है, जी और जी और सी। अच्छा जी का एक ही फ्रेंड था, सी हो गया। ठीक, इतना समझ में आ गया। ठीक है, आगे, every friend of A is acquaintances of B and every acquaintances of B is friend of A. यानी ए का जो फ्रेंड है वो बी का एक्वेंटेंसेस, यानी ए का फ्रेंड इधर ई दिख रहा है तो इसका इधर ई हो जाएगा। ठीक है, अच्छा इसका एक ही फ्रेंड था तो इसका एक्वेंटेंसेस भी एक ही होगा, है ना, ये तो श्योरिटी से लिख सकता हूँ, है ना। आगे, Every friend of B acquaintances of A. अच्छा, बी का जो भी फ्रेंड है उसका एक ही एक्विंटेंस एक ए हो जाएगा, और ए का जो एक्विंटेंसेस है वो बी का फ्रेंड हो जाएगा। अच्छा, ए का अगर एक ही था एक्विंटेंस तो बी का भी एक ही होगा, है ना। ये जो कंफर्म होते जा रहे हैं वही लिख रहे हैं। अच्छा, वन और वन टू, यानी फोर इधर ही आएंगे। अच्छा, फोर आ गए, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, ए और बी में अगर ऐसा कनेक्शन चल रहा है, मतलब जो इसका वो इसका, ये इधर ऐसे एरो बना दो ताकि आपको समझ में आ जाए, मतलब इसके स्ट्रेंजर्स दोनों के सेम होंगे। चीज़ समझ में आ गई, यहाँ तक कोई दिक्कत? और यहाँ पे ख़त्म भी हो गया। अब आएगी मज़ा, अब मतलब सब कुछ हमें खुद ही सोचना है। ठीक, ठीक है, कहाँ से शुरू करें? Who is G's acquaintances, जी का एक्विंटेंसेस कौन कौन है? चलो यहाँ पे, ठीक है, दो इधर आ गए, तीन, इसका नहीं, तीन चार, अच्छा एक, अभी ज़्यादा कुछ नहीं पता, चलो इतना जो पता था। अब हम अपना कलर चेंज कर लेते हैं रेड, क्योंकि रेड मतलब अब हम जो दिमाग लगाने वाले हैं। अच्छा, बी की बात करें, बी का जो भी फ्रेंड होगा वो ए का एक्विंटेंसेस होगा, ठीक है, ठीक है। और क्वेश्चन पढ़ लेते हैं ताकि कहीं से शुरुआत पता चल जाए। एक्विंटेंसेस ऑफ ए भी पूछा है, ए का एक्विंटेंस कौन है, ठीक है, एक ही है। अच्छा, ऑप्शन में भी एक ही एक ऑप्शन था, ठीक है। चलो ए के लिए देखो, फ्रेंड तो ए ही है। अब स्ट्रेंजर देखते हैं, ए के लिए स्ट्रेंजर जो हैं वो है बी सी, डी हो सकता है क्या स्ट्रेंजर ए के लिए? अभी हो भी सकता है। ई हो सकता है क्या? नहीं, वो तो फ्रेंड है। एफ हो सकता है क्या? अभी कुछ नहीं पता। जी के बारे में भी नहीं पता, ठीक है। अच्छा, जी के दो ही होंगे। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना, ए और बी के स्ट्रेंजर सेम होंगे, ये एक बहुत काम की चीज़ है, है ना। तो दो लोग अभी हमें और चाहिए। अब देखो बी सी तो आ चुका है, ए बी सी वाली चीज़ तो भर गई। अब डी ई एफ जी में देखते हैं दो लोग कौन हो सकते हैं, है ना, जो ए के भी स्ट्रेंजर हो और बी के लिए भी हो, ठीक, ए और बी दोनों के लिए हो। और एक चीज़ और ध्यान रखना, ए का अगर फ्रेंड था ई, है ना, तो बी का भी फ्रेंड कौन हो गया, एक्वेंटेंसेस बी का कौन हो गया, ई। बी का एक्वेंटेंसेस कौन हो गया, ई, मतलब ई का एक्वेंटेंसेस कौन हो जाएगा, बी। इससे ही समझ में आ गया।
ठीक, अब ध्यान से देखते हैं, दो लोग चाहिए ए और बी के लिए स्ट्रेंजर, ए बी सी का डी, डी हो सकता है स्ट्रेंजर, है ना, लेकिन डी अगर स्ट्रेंजर होगा ए के लिए भी होगा बी के लिए भी होगा, दो इधर लिखा है, ठीक है। ई हो नहीं सकता क्योंकि दो चाहिए थे। एफ, एफ ए और बी दोनों के लिए स्ट्रेंजर होगा, एफ ए और बी दोनों के लिए स्ट्रेंजर होगा, हो भी सकता है नहीं भी। और जी, जी ए और बी दोनों के लिए स्ट्रेंजर होगा, हो भी सकता है और नहीं भी। चलो यहाँ से तो अभी हम नहीं बता पा रहे, बस एक इसमें हिंट लग जाए सब काम हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा बी का फ्रेंड कौन कौन हो सकता है वो एक देख लेते हैं, ठीक है। बी का फ्रेंड सी हो सकता है क्या? नहीं, अननोन है दोनों एक दूसरे के लिए, ध्यान से सुनना। बी का फ्रेंड डी हो सकता है क्या? बी का फ्रेंड डी पॉसिबिलिटी है, लेकिन ये एक्वेंटेंसेस हो जाएगा ए का, ए का एक्वेंटेंसेस डी, ये भी पॉसिबिलिटी है, तो बी का फ्रेंड डी भी हो सकता है। ई हो सकता है क्या बी का फ्रेंड? नहीं, क्योंकि एक्वेंटेंसेस हैं ये, है ना। एफ का एक ही फ्रेंड है और जी का भी एक ही फ्रेंड है, है ना, तो बी का तो डी ही आएगा। यहाँ से पूरा समझ में आ गया। देखो यहाँ पे अब हमें लिंक मिल गई, ध्यान से समझ में आ गया होगा। तो बी का फ्रेंड सी हो नहीं सकता, स्ट्रेंजर है। डी की पॉसिबिलिटी बन रही थी तो इसलिए साइड में लिख लिया। ई, ई ऑलरेडी एक्वेंटेंसेस में आ गया। एफ और जी के तो एक एक फ्रेंड है जो ई और सी हो चुके हैं, मतलब बी का जो फ्रेंड होगा वो डी ही होगा। बी का अगर फ्रेंड डी हो गया, है ना, मतलब ए का एक्वेंटेंसेस भी डी होगा, तो डी के सामने ए लिख दो एक्वेंटेंसेस में, है ना, और डी का फ्रेंड के आगे एक बी लिख दो, बी ई, ठीक है। दो इधर हो गए, दो इधर हो गए, चार हो गए। अब इधर दो आएंगे कि एक ही, वो देखना पड़ेगा। उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा। अब देखो एक और एक, एक ही बात करें, दोनों एक एक वैल्यू भर गई, मतलब जो भी आएंगे अब ए के लिए स्ट्रेंजर ही होंगे। तो देखो ए हो गया खुद में, B C D E, F G बचा है, मतलब एफ और जी स्ट्रेंजर होंगे, और जो इसके स्ट्रेंजर होंगे वही इसके भी होंगे, है ना। एफ जी के लिए ए बी दोनों स्ट्रेंजर हैं, तो एफ जी के लिए ए बी दोनों स्ट्रेंजर हैं, एफ जी के लिए ए और बी दोनों स्ट्रेंजर हैं, ठीक। अब जो जो चार्ट कंप्लीट यानी रो कंप्लीट होते जा रही है उस पर राइट भी लगा देंगे। ये हो गया, ये हो गया, ठीक। क्वेश्चन देखो, कई क्वेश्चन के तो अब तक आंसर भी आ गए होंगे, लेकिन मैं आपको पूरा चार्ट फिल करना सिखा रहा हूँ, तो हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए। काफ़ी सारे क्वेश्चन के तो आंसर आ भी गए होंगे, ठीक। अभी उन पर हम ध्यान नहीं देंगे क्योंकि हमें सीखना है। सी को छोड़ दो, डी में दो, दो चार एक पाँच, ठीक है।
ई के लिए एक बचा है कोई, ठीक है। जी के लिए देखो ये दोनों वैल्यू भर गई, ये एक वैल्यू भर गई, थ्री वैल्यूज खाली हैं, तीनों इसके एक्वेंटेंसेस ही होंगे। कौन होंगे? ए बी हो गया, सी हो गया, यानी D E F, D E F, ये तीनों वैल्यू आ गई, यानी डी ई एफ जी के एक्वेंटेंसेस होंगे। तो डी ई इसके दो हो गए, एफ, ये तीनों जी के एक्वेंटेंसेस हो गए, तीन दो पाँच एक छः, ये जी भी कंप्लीट, ठीक है। अच्छा तीन दो पाँच, अब देखो ई भी कंप्लीट हो चुका है almost, A D F B G, एक बचा है वो इधर लिख दो, कौन जो भी बचा है, ए हो गया, बी हो गया, सी बचा है, है ना, सी बचा है, फिर डी ई हो गया, एफ जी, ठीक, सी बचा था। स्ट्रेंजर है सी ई के लिए, सी ई के लिए स्ट्रेंजर है, मतलब ई का एक और इधर लिख दो, ठीक, ये भी हो गया। एफ के दो तीन चार, तीन दो पाँच और एक छः, दो दो चार दो छः। देखो डी भी अब कंप्लीट होने वाला है, डी के टू टू और इधर टू लिखा ही है, डी के टू कौन है, देखो ए बी सी बचा हुआ है, डी तो खुद ही ई एफ, एफ बचा हुआ है, सी और एफ स्ट्रेंजर है डी से, है ना, सी स्ट्रेंजर है डी से, है ना, और एफ स्ट्रेंजर है डी से, ठीक है। अब एफ और सी की बचे, बाकी सब कंप्लीट हो चुके हैं। देखा एक लिंक मिलने की देर रहती बाकी, और देखो एक बार ही होगा तो छः के छः क्वेश्चन हो जाएंगे, इसको तो छोड़ना बहुत बेवकूफ़ी रहती है अगर एग्जाम में छोड़ देते तो, ठीक है। अब देखो सी को पे ध्यान देते हैं, सी में क्या क्या आ चुका है, ए बी आ चुका है, सी खुद में हो गया, A B C D E F और जी बचे, एफ बचा है। अच्छा एक दो तीन चार वैल्यू और एक ये पांच हो गई, एक यहाँ पे एफ को आना ही पड़ेगा, तो एक्वेंटेंसेस है एफ जी सी का, एफ सी का एक्वेंटेंसेस है इन्हें सी। देखो थ्री टू फाइव और एक सिक्स, पूरी वैल्यूज आ गई, सब रो कंप्लीट है ना, सारी रो कंप्लीट हो गई। इस तरीके से करते हैं। और देखो अभी फोर्टीन्थ मिनट फिफ्टींथ मिनट चल रहा है, जिसमें शुरू के दो तीन मिनट तो मैंने सिर्फ बातें की थी, और इसमें भी शुरुआत के एक लिंक ढूंढने में जो एक आध डेढ़ दो मिनट लग गया था वो, मतलब मैक्स टू मैक्स है ना, max to max twelve to thirteen minute का ये क्वेश्चन था, है ना। और सोचो ट्वेल्व टू थर्टीन मिनट दे के अगर छः क्वेश्चन हो जाए तो क्या बुराई है। और इससे इजी सॉल्यूशन आपने देखा था क्या? ये सबसे आसान तरीका था, ठीक। अब बस जी के एक्वेंटेंसेस कौन है, अब तो बस देख देख के आंसर बताना है, D E F option A. कई लोग क्या होते हैं, कई लोग आपको गलत सिखाते हैं, उस पर ध्यान रखना कि पहले क्वेश्चन उसके हिसाब से ऊपर चार्ट करना, बहुत गलत तरीका है, ठीक है। रिलेशनशिप बताना है same type, B E F G, B E, B E acquaintances हैं, एफ जी, एफ जी जी भी एक्विंटेंसेस हैं, ए सही है। इच्छा हो रही हो तो बी सी डी चेक कर लो। बी सी और डी ई, बी सी तो स्ट्रेंजर हैं लेकिन डी ई फ्रेंड्स हैं, ये नहीं होगा। फिर ए जी ई एफ, ए जी तो स्ट्रेंजर हैं, ए जी के साथ कौन था, E F, E F friend है, ये भी नहीं होगा। और फिर सी ई डी जी, सी ई तो स्ट्रेंजर हैं, डी जी एक्विंटेंसेस हैं, ये भी नहीं होगा, तो मतलब ए ऑप्शन ही। ए का एक्विंटेंसेस कौन था, आई थिंक डी था, हाँ। सी का एक्विंटेंसेस कौन है, सी का एक ही एफ, जो कितना आसान था। ई के फ्रेंड कितने हैं, है ना, तीन। अच्छा कोई इसमें तुक्का लगाता, ध्यान से देखना, ये क्वेश्चन एक सेकंड का था, ये सेकंड पॉइंट तीन, मिनिमम तीन तो आप लगा ही सकते थे, ठीक है, तुक्के इसलिए बोल रहा हूँ, है ना। थ्री आ गए। How many people are either friend और a friend of friend of E, ठीक है। देखो ई के फ्रेंड पहले लिख लो, क्योंकि ईदर फ्रेंड तो बोल ही दिया, ए डी एफ, है ना। अब इनका भी कोई फ्रेंड, ए का फ्रेंड तो ई खुद ही है, चलो उसको नहीं लेंगे। डी का फ्रेंड बी और ई है, बी अलग से आ गया, ई तो वो खुद ही है। ए डी और एफ, एफ का फ्रेंड ई खुद ही है, मतलब ये तो टोटल कितने लोग हो गए, वन टू थ्री फोर, चार लोग हो गए। तो लास्ट क्वेश्चन का आंसर क्या था, चार। या तो फ्रेंड होंगे या फ्रेंड ऑफ फ्रेंड होंगे, इसे चार लोग हैं। देखो कितना आसान क्वेश्चन था, है ना, पूरे छः के छः क्वेश्चन बन गए, ठीक। अभी भी आपको लगता है कि किसी और का कोर्स लेना है तो फिर आपकी इच्छा, ठीक। हमारा कोर्स परचेस करने के लिए CAT या IPM के लिए आप हमारी website W W W dot cat I P mat dot Com पे ज़रूर जाइए, ठीक। और हाँ, वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब तो आप कर ही सकते हो। Thanks for watching this video.